शांती स्खापित हुई है और सिर्ता भी आई है कॉंग्रेस के राज में एक और सवाल था कि असम और देश की शान यहां राइनों को कॉंग्रेस द्वारा पाले पोसे शिकारी गिरों से कैसे बचाया जाएगा मुझे बताईए राइनों को बचाना यह सवाल थाग नहीं था हम सबकी चिंता का विशय थाग नहीं था मैं जब जब इस शेत्र में आया इस विशय की चर्टा हुई के नहीं हुई यहां भाजपा के एंडिय की सरकार ने राइनों के दुश्मन सिकारियों को जेल के पीछे पहुचाया है कॉंग्रेस जिन अवई सब्जाधारियों को कोसान देती थी उनसे भी काजी रंगा को मुक्त कर दिया है साथ क्यों हमारी सरकार जानवरों की सुरक्षा और सामान या मानवी की सुविदा दोनों को प्राट्विक्ता देते हुए काम कर रही है और इसलिए गोपूर से नुमाली गड़ के लिए प्रम्मपुत्र के ओपर ब्रीच और बाइपास बना कर कनेक्टिविटी देने का प्रयाद सल रहा है इसे अपर आसाम की गोवाटी के साथ फोर लेंड कनेक्टिविटी सुलिचित होत रहेगी भाई और बहनों काजी रंगा सहीद हमारे तमाम अभ्यारण हमारे वनखेत्र हमारी धरोहर भी है पर्यावरण के पती हमारी जिम्मेदारी भी है और रोजी रोटी का साधन भी है मुझे खुशी है कि बीते पांट साल में असम में वनखेत्र में वृत्ती हुई है जब असम जादा हरा बड़ा होता है तो यहाँ तूरिजम के लिए रोजगार के लिए संभावनाए बढ़ जाती है हमारी सरकार की सोश्चिस है कि भारत दुनिया में प्राकुर्थिक, आध्याद में सांस्कृर्थिक और धरोहरों से जुड़े तूरिजम से अग्रणी देशों में शामिल हो जादे असम के पास यह सब कुछ मौजूद है असम की भाशा बोली संस्कृती खानपान बेजबुशा असम के मेले चोवार यह सब यह सब हर हिंदुस्तानी का गर्व है हर हिंदुस्तानी को अभिमान करना चाहिए ऐसी विरासत आपके पास है ऐसे में असम दर्शन के तहट नव हजार से जादा सत्रों नामघरों और आस्ता से जुड़े दूसरे स्थानों में इंफ्रास्ट्रक्टर को बहतर करने का काम भी मरदे से यहां के राज्य सरकार को बढ़ाई देता हूं हाजबा NDA सरकार को बढ़ाई देता हूं कि इतना बड़ा निर्ड़े करके यहां की विरासत तो उन्होंने शांदार जांदार बनाने का प्रयास किया है भाई और बहनों ये गोला घाट जीला ये तो असम्या इतिहाद और संस्कृति का इस कॉर्णिम फुरुष्ट है इस खेत्र ने स्वर्ग देवुद चावलूंग चुकावाग और सती साधनी जैसे अनेक प्रेरक प्रुष्टियां में दी है इस मिट्टी ने आई देवु हेदी और मोहिनी राजकुमारी जी के रूप पे असम्या करा के साध़त हमें दी है इस धरती ने बेजा बौरी कमला मिरी जैसे स्वतंत्र सेनानी देश को दिये इस तरह ने असम को खारत को भारी आकरांताउं से बिचाने वाले देश की महान संतानों में से एक अहम गरों के पतीत लचीद बार्फुकन की इशार्य परमपरा हमें दी है हाई यूर बेनो यह अटल जी की अन्डिय सरकारी भी जम डेशनल डिपेंस अकेरमी में लचीद बौर्फुकन जी के नाम से गोल्ड मिडल देने का सिल्चिला शुरू हुआ असम की सरकार ने भी उनके जन्म दिवस को पूरे प्रदेश में दुमदाम से मनाने का फैसला किया है साथ क्यों तिरम नाम को ही नहीं बलकि हमारी सरकार अपने काम से भी लचीद बौर्फुकन जी के सपने को पूरा कर रही थी लतिक भॉर्फुकेंजी की मिलिटरी स्ट्राटेजी स्वदेशी थी आत्मंदिर पर थी उन्होंने प्रह्मपुत्र की जल शक्ति का अपनी शैन्य तागत के रुपे उप्योग किया आज भारत भी सज्ञ्य साजो समान के मामले में आत्मंदिर पर होने की राह पर चल रहा है आज हम देश के नदी जलमार्गों को भी भारत के आर्तिक सम्रुत्रिक के कोरिडोर्स के रुपे विस्टित कर रहे हैं इसमें से असम में भी बहुत बड़े नदी जलमार्गों पर काम चल रहा है भाई और भेनों असम के एक और बहुत बड़ी ताकत है पैट्रोलियम और इससे जुड़े उद्योग लेकिन दसकों तक को अंग्रेस असम के इस सामर से पर भी बैठी रही भी तेच्छे साल में सिर्फ ओईल एंड गैस के सेक्टर में ही असम में 40,000 करोर रुपे से ज़िका निवेश किया गया है 40,000 करोर रुपे से ज़िक हाज असम से होकर एक गोहाट फरावनी निच्रल गैस पाइपलाइग जा रही है इस pipeline से असम के भी अनेक घरों में pipe से सब्सक्राइब पहुंचेगी CNG आधारी ट्रांसपोर्ट जुबिदा तयार होगी और उद्योगों को परियाप्त गैस उपलब तो हो पाएगी नुमाली गड़ रिफाइंडी की क्या स्थिती थी? यह मुझसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं कोई बात आपसे छिपी नहीं है डबल इंजीर की सरकार ने इस रिफाइंडी की production capacity बढ़ाने के लिए हजारों करोड रुपे का निवेश सुनिश्चित किया है इतना ही नहीं तेरा सो करोड रुपे इसमें बायो रिफाइंडी लगाई गई है यहाँ बैम्बू से और बैम्बू वेश से इथेनोल बनाये जाएगा इससे यहाँ रोजगार के अउसर बढ़ेंगे स्थान ये लोगों को लाब होगा ताक्यों आज असम की ताकत को पहचान कर उससे जुड़े उद्योगों को प्रुथाइट किया जा रहा है यहाँ के बैम्बू प्रोड़क्स देख ही नहीं दुनिया में भी धुम मटा सकते हैं इसके लिए सरकार आपकी छोटी-छोटी दिक्टतों को ध्यान में रखते हुए काम कर रही है ताक्यों आज से 90 साल से भी समय पहले अंग्रे जोने एक कानून बना कर बैम्बू को वुर्ष की कैटेगरी में डाल दिया था यह कानून प्राइवेट जन्मीन पर उगाये गए बैम्बू को काटने उनके ट्रांस्पोर्टेशन पर रोक लगाता था आज हादी के बाद भी सब्तर साल तक यह कानून ऐसे ही चला इस वज़े से किसानों को ट्रेडर्स को बैम्बू इंडस्टीज को अनेकों दिक्कतों का सामना करना पड़ता था हमारी सरकार ने आपकी इन परेशानियों को समझा और यह कानून बदल दिया इसका बहुत बड़ा लाब असम में बैम्बू क्राप से जुड़े लोगों को, किसानों को, उद्यमियों को हुआ है अब बैम्बू का प्लांटेशन हो, वैल्लू चेन बनाना हो, बैम्बू बेश प्रोड़स्टी मार्केटिंग हो, सरकार सभी में सयोग कर रही है असम सरकार ने भी बैम्बू और केन के लिए विशेश पॉलिसी भी बनाई है, और इससे जुड़े छोटे उद्योगों के लिए विशेश जौन बनाने के लिए भी पहल की है यही तो है डबल इंगिन की सरकार की ताकत, साथ यो वो दिन कौन भूल सकता है, जब कॉंग्रेस सेंटर में भी थी, और असम में भी थी, तब नेगलेट भी डबल था, क्योंकि असम के लोगों की ना राज में सुरुआई थी, ना केंदर में सुरुआई थी, तब राज में भी डबल था, क्योंकि कॉंग्रेस के सानिय नेता को भी कट, देना होता था, और कैंदर के नेता को भी बंडल के बंडल पहुंचाने पड़ते थे, तब गुजबेठी भी डबल थे, क्योंकि राज सरकार को भी वूट मेंग की पड़ी थी, अब जब केंदर में अब हाइवे बनाने पर डबल ताकत से काम हो रहा है क्योंकि राज्य सरकार भी असम को देश से जोड रही है और केंद्र सरकार भी इस काम में पूरी ताकत लगा रही है अब इनफा सेक्टिर की स्पीड भी डबल है क्योंकि राज्य सरकार भी विकास पने जुटी है और केंद्र सरकार भी मजब कर रही हैं अब हर सीर को छट और हर घड़ को जल जैसे काम भी डबल फोर्स से हो रहे हैं केंदर और राज की डबल एंजिन की ताकत इसमें मिलकर के काम कर रही है इसलिए असम के लोगों को कॉंग्रेस के लूट के एंजिन को दूरी रखना है पता साल से जादा असम को राज करने वाले लोग आजकल असम को पाँच गारंटी दे रहें असम के लोग इनकी रगरग से वाकिव हैं इन लोगों को जूठे वाइदे करने की जूठे गोशना पंत्र बनाने की आदत पड़ गई है करीब को सिर्फ सपने दिखाओ जूठ बोलो उसे आपस में लड़ाओ और राज करो यही कॉंग्रेस सां हमेशा से सत्ता में रहने का फॉर्मिला रहा है आपको याद रखना है कॉंग्रेस मतलब जूठे गोशना पत्र की गारंटी कॉंग्रेस मतलब कन्फूजन की गारंटी कॉंग्रेस मतलब अस्थीरता की गारंटी कॉंग्रेस मतलब बम, बंदूक और ब्लॉकेड की गारंटी कॉंग्रेस मतलब हिंसा और अलगाव वाद की गारंटी कॉंग्रेस मतलब प्रस्टाचार की गारंटी गोटालों की गरंटी भाई भतीजेवाद की गरंटी भाई यूर भेनो भाजपा के नेत्रुतों में NDA सरकार सप्ता साथ सप्ता विश्वाद के मंत्रव के साथ आगे बढ़ रही है लेकिन आज के कॉंग्रेस नेताओं को तो सिर्फ सप्ता से मतलब है वो चाहे कैसे भी मिल जाए असल में कॉंग्रेस का खजाना अफ़ाली हो गया है उसे भरने के लिए उन्हें किसी भी कीमत पर सप्ता चाहिए कॉंग्रेस की सिर्फ कुर्सी ही दोस्त है कुर्सी के सिवाबस कोई दोस्त नहीं है न भीजन है न संकत है न कुछ करने का इरादा है बास कुर्सी हठ्याना कुर्सी से दोस्ती यही उनका कारोबार है अब देखिए जारखन में बिहार में महारत्र में जिनके साथ इनका घरबंदन है वो पश्चिम मंगाल में इनके खिलाब पचार कर रहे हैं केरल में लेप को गाली देते हैं पश्चिम मंगाल में कुर्ची की आज में लेप को गले लगाते हैं खुद को सेकुलर बताते हैं लेकिन असम पश्चिम मंगाल और केरल में संप्रदाय के आधार पर बने दलों के साथ दोस्ती करते हैं सत्ता के सामने इनको कुछ नहीं दिखता है इसी कारण अब कॉंग्रेस के लोगों की बातों पर देश में कोई भी भरोसा नहीं कर रहा है भाई और भेनों असम ने तो इनको बरसों तक परखा है को अचम के मूल निवासियों के साथ कौंग्रेस का क्या रव़िया रहा है वो आपसे बहταर कौं जानता है यहा के मूल निवासी कबसे जमीन का अधिकार मांग रहे से लेकिन कौंग्रेStar की सरकार ने दिया ही नहीं यह NDA की सरकार है जिसने सवा तीन लाज से जादा जमिन के पट्टे दी रिये हैं बाकि भी बहुत जल लोगों को मिल रहे हैं साथियों कॉंग्रेस ने चाय बागान में काम करने वाले परिवारों को भी परसों तक भाव में रखा बीते पाथ सावों में भाजपाथ सरकार ने, NDA सरकार ने टी गार्डन में काम करने वाले साथियों की पड़ाई, कमाई और दवाई से जुड़ी जरुरतों के लिए एक के बाद एक कदम उठाए है चाय राजरीती के साथियों, अचाय उनके लिए राजरीती का रास्ता है, चाय पर राजरीती करने के उनके आदत है लेकिन यह न भूले, चाय जन्जाती के साथियों और इस जन्जाती से निकली महान विभुतियों को मान सम्मान और स्वाबिमान का जीवन देने के लिए NDA परतिबत है, भारतिये जरता पार्टी परतिबत है और दिल्ली की सरकार हो, असम की सरकार हो, हमारे लिए परतिबत टाका विश्ण है ती गार्डनस में काम करने वाले स्रमिक साथियों की दैनिक मद्दूरी बढ़े इसके लिए भी असम सरकार पुरी तरह गंबीर है इस सरकार में दो बार स्रमीक साथों की दैनिक मद्दूरी बढ़ाई गई है ये मामला कॉर्ट में इसलिए और कुछ मुश्किले जरूर आ रही है लेकिन असम्मेंडिये के सरकार दो बारा बनने के बाद इस दिशा में और तेजी से कदम उठाए जाएंगे मैं आपको यही कहूंगा कि जितना काम असम्में चाए बागान में काम करने वाले लोगों के लिए बीजेपी सरकार ने किया है उतना किसी ने भी नहीं किया है केंद्र सरकार ने भी इस वर्थ के बजट में एक हजार करोड रुपिया एक हजार करोड रुपिये का विशेश प्रावदान टी गार्डन में काम करने वाले साथ्यों को लिए किया है भाई और बहनों बीते पांच साल में हमने असम के विकास को नई रप्तार दी है इस बार NDA के उमिदवारों को इन सभी साथ्यों को मिला हुआ हर वोट असम के तेज विकास के लिए वोट होगा एंडियों को मिलने वाली ताकत असम की आत्मंदिर फरता को उर्जा देगी एंडियों को मिलने वाला हर वोट यहां उत्योग और रोजगार के अउसरों को और बढ़ाएगा अखोमोर समो राइजोग आगंतुग रोंगोली फिहू शुर्वेक्षा अरू उलोग जते इतनी कड़ी धूप में इतनी बड़ी तादाद में आपका आना इस बात का संकेथ है कि भारती जनता पार्टी एंडिये को आपकी सेवा करने का पांच साल का दुबारा मुकाह देना आपने ताय कर लिया हुआ का मैं आपको बहुत बहुत अभाएबर सतना हुआ मैं आपको शुक्त कामना यह देता हूं मैं आपका बहुत बहुत अभाएबर करता हूं मेरे साथ पुरी टाकत से भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद